नमस्कार, आप देख रहे हैं Haryana News Express और मैं हूँ आपके साथ छवि। आइए रुक करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर की ओर।
अम्बाला के पुलिस अधीक्षक जशनदीप सिंह रंधावा के कुशल मार्गदर्शन एवं उचित दिशा निर्देशानुसार अम्बाला पुलिस की ओर से नशा तस्करी को रोकने के लिए तस्करों के खिलाफ विशेष अभियान चलाया जा रहा है। विशेष अभियान के दौरान 23 नवंबर 2022 को सीआईए टू अम्बाला के पुलिस दल ने इंस्पेक्टर संदीप कुमार के नेतृत्व में सूचना के आधार पर तुरंत कार्रवाई करते हुए गाँव बब्याल शमशान घाट टांगरी बाँध के नजदीक से छापेमारी के दौरान आरोपी मुन्ना शाह निवासी न्यू लकी नगर थाना महेश नगर अम्बाला छावनी को 22 किलो 160 ग्राम गांजा समेत गिरफ्तार कर थाना महेश नगर में एनडीपीएस एक्ट के तहत केस दर्ज किया। आरोपी को न्यायालय में पेश कर रिमांड की मांग की जाएगी, जिससे कि अनुसंधान के दौरान आगामी कार्रवाई की जा सके। अनुसंधान जारी है। सीआईए टू अम्बाला की पुलिस टीम को 23 नवंबर 2022 को मुखबिर खास ने सूचना दी थी कि गाँव बब्याल शमशान घाट टांगरी बाँध के नजदीक आरोपी नशा बेचने का कार्य कर रहा है। यदि अभी छापेमारी की जाए तो आरोपी को मादक पदार्थ समेत गिरफ्तार किया जा सकता है। प्राप्त सूचना के आधार पर सीआईए टू अम्बाला की पुलिस दल ने तुरंत कार्रवाई करते हुए थाना महेश नगर क्षेत्र गाँव बब्याल शमशान घाट टांगरी बाँध के नजदीक छापेमारी की। छापेमारी के दौरान आरोपी को मादक पदार्थ के कट्टे समेत गिरफ्तार कर थाना महेश नगर में केस दर्ज किया गया। कट्टे में से 22 किलो 160 ग्राम गांजा बरामद हुआ और आरोपी की पहचान मुन्ना शाह निवासी न्यू लक्की नगर थाना महेश नगर अम्बाला छावनी के रूप में हुई। अम्बाला से हमारे chief crime reporter Surendra Bhardwaj की रिपोर्ट।
अम्बाला पुलिस के नशा के खिलाफ चलाए हुए अभियान को और आगे बढ़ाते हुए सीआईए टू की टीम ने कल एक बड़ी नशे की खेप पकड़ी है। सीआईए टू इंचार्ज इंस्पेक्टर संदीप और उनकी टीम के पास एक मुखबिर खास से सूचना प्राप्त हुई थी कि एक नशा तस्कर <coughs> बड़ी खेप लेके महेश नगर थाने के एरिया में बब्याल शमशान घाट टांगरी के बाँध के पास आ, किसी को सप्लाई करने के लिए वो वहाँ पे आएगा और उसी इंफॉर्मेशन को फर्दर डेवलप करते हुए पुलिस ने वहाँ पे अपना ट्रैप लगाया और जैसे ही वो जो संदिग्ध जो व्यक्ति था वो वहाँ पे देखा गया तो उसको पुलिस ने डिटेन किया। जिसकी विधि पूर्वक वहाँ पे जब सर्च करवाई गई तो उससे एक बड़ी कमर्शियल क्वांटिटी गांजे की खेप उससे बरामद हुई। इसमें जो व्यक्ति था उसकी पहचान मुन्ना शाह, जो कि न्यू लक्की नगर थाना महेश नगर का निवासी है, के रूप में हुई और इसके खिलाफ कार्रवाई करते हुए हमने एफआईआर नंबर पाँच सौ पैंसठ कल की डेट में सेक्शन 20 एनडीपीएस एक्ट के अंदर हमने दर्ज की है और इसका आज हमने जुडिशली जुडिशरी के सामने पेश करके, कोर्ट में पेश करके फर्दर इसका रिमांड सीक किया है। जो ये व्यक्ति है ये हैबिचुअल ऑफेंडर है। पहले भी इसके ख़िलाफ़ एनडीपीएस के अंदर मल्टीपल केसेस इसके ऊपर दर्ज है। इसका अगर आपराधिक रिकॉर्ड देखा जाए तो इसके ऊपर कल वाले मुकदमे से पहले पांच अन्य मुकदमे एनडीपीएस एक्ट के दर्ज हैं। इसमें एफआईआर नंबर 183 महेश नगर जुलाई 2016 में दर्ज हुआ था, जिसमें इससे सात किलोग्राम गांजा बरामद हुआ था। इसी तरीके 2017 के अंदर भी इससे 780 ग्राम गांजा इससे बरामद हुआ था। 2017 नवंबर के अंदर ही इससे सात किलो 200 ग्राम गांजा बरामद हुआ था और 2020 के अंदर भी इससे 714 ग्राम गांजा बरामद किया गया था। हाल ही डेढ़ साल पहले जनवरी 2021 के अंदर भी इससे 344 ग्राम गांजा इससे बरामद किया गया था। इस पर्टिकुलर केस के अंदर जब इसकी सर्च की गई तो इससे 22 किलो और 160 ग्राम गांजा सीआईए टीम ने इससे रिकवर किया और इसकी जो पूरा सोर्स है वो हम आगे पुलिस रिमांड के दौरान कोशिश करेंगे जो इसका पूरा नेटवर्क है उसको उजागर कर सकें। इस पर्टिकुलर जो ये जो मुन्ना शाह है, जो मैंने पहले आपको बताया कि इसके ऊपर केसेस रजिस्टर्ड हैं, तो उसमें ये पहले तीन केसेस के अंदर पहले भी इसको सज़ा हो रखी है। एक में दो केसेस में तीन साल की और एक केस में छः महीने की इसकी सज़ा हो रखी है। और लेकिन आज तक ये कभी भी कमर्शियल क्वांटिटी के अंदर नहीं पकड़ा गया था। इससे छोटी खेप बरामद हुई थी हर बार। और जो गांजा होता है उसमें ट्वेंटी किलोग्राम प्लस प्लस जो अमाउंट होता है वो कमर्शियल क्वांटिटी ट्रीट किया जाता है। तो उसमें इसकी अरेस्ट की गई है और इसका पूरा फर्दर जो जो इन्वेस्टिगेशन है उसमें हम इसकी जो इसने प्रॉपर्टी अपने इलीगल प्रोसीड से जो कमाई से अपनी इलीगल कमाई से इसने बनाई है उसका भी पता करेंगे, फाइनेंशियल इन्वेस्टिगेशन इसकी पूरी करेंगे ताकि इसका इसकी प्रॉपर्टी भी हम अटैच कर सकें। ये प्राइमरीली जो अभी तक की हमारी पूछताछ हुई है उसमें इसका सोर्स जो है वो ईस्टर्न इंडिया की तरफ से आया है जो अभी तक की हमारी सूचना है, बिहार से ये खेप को लेकर आता था और वहाँ से ले आके यहाँ पे स्मॉल क्वांटिटीज़ के अंदर लोकली खुद ये सप्लाई करता था। तो उसमें जो इसके सोर्सेज हैं जिनसे ये लेकर आता था वो सारे के सारे हम एक बार डीपली उसमें इन्वेस्टिगेट करेंगे कि ताकि पूरा जो इसका नेटवर्क है, चाहे वो सप्लायर्स हैं और चाहे जिनको ये फर्दर मुहैया करवाता है, उन तक भी हम पहुँच सकें।
सर पिछले दिनों कुछ।
अभी हमने इसको अरेस्ट करके आज पुलिस रिमांड पे लिया है, तो उसमें हम डीपली इन्वेस्टिगेट करेंगे इसके पारिवारिक सदस्यों का क्या रोल रहा और जो इसके सप्लायर्स और जो सोर्स हैं उनको भी हम एक बार चेक करेंगे।
सर इसके साढ़े तीन साल का जो कन्विक्शन है वो पीरियड पूरा हो चुका है या अभी?
जो हमें अभी तक पता लगा है, जो इसमें पूछताछ में ही पता लगा है कि इसने ये अभी बेल के ऊपर है, इसने सिर्फ एक साल का पीरियड ये इसने काटा है अपनी सज़ा का और उसके बाद ये बेल पर आ गया था। तो उसमें हम कोशिश करेंगे कि इसकी जो पुराने केसेस के अंदर बेल हो रखी है उसके अंदर भी इसकी बेल रिजेक्शन की एप्लीकेशन लगाएँ। हमने पहले भी शुरू में भी हमने पिछले एक साल से काफ़ी एप्लीकेशंस कोर्ट के अंदर मतलब प्रोसिक्यूशन के माध्यम से रखी हैं, चाहे वो गैंगस्टर्स थे चाहे वो नशा तस्कर थे। तो जो बेल की कंडीशंस हैं जिसने भी वायलेट की है हमने वो कोर्ट के सामने रखा है। आगे कोर्ट का ये मैंडेट है कि वो उनकी खारिज करे या ना करे, वो उनके ऊपर है, लेकिन हमने अपना फ़र्ज़ निभाया कि हम कोर्ट के सामने जो भी इस टाइप के ऑफेंडर्स हैं जो दोबारा दोबारा सेम अपराध कर रहे हैं तो उनकी पुराने केसेस के अंदर बेल कैंसलेशन की जाए। इस जो अभी तक के ऑलमोस्ट ग्यारह महीने के अंदर अम्बाला पुलिस द्वारा अब तक हमने 118 मुकदमे एनडीपीएस के दर्ज किए हैं, जो कि पिछले साल से ऑलमोस्ट <coughs> हमने 60 to 70 percent extra cases register किए हैं। और अब तक की हमारी इस मुहिम के अंदर हमने चार किलो छः सौ चौतालीस ग्राम हेरोइन, पंद्रह किलो के लगभग अफ़ीम और तीन क्विंटल बयासी किलो चूरा पोस्त और लगभग तीस किलो गांजा, दो सौ तेईस ग्राम ग्राम चरस, लगभग छियासठ हज़ार गोलियाँ, दस हज़ार कैप्सूल, उन्नीस सौ पचास इंजेक्शन और पचानवे सिरप की बोतलें हमने रिकवर की हैं और आगे भी हमारा ये अभियान इसी तरीके से निरंतर जारी रहेगा।
हमारे फेसबुक पेज को लाइक, फॉलो और शेयर करें। साथ ही यूट्यूब चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ताज़ा खबरों के लिए बेल आइकॉन को दबाना न भूलें।